तो देखोल, पर अंदरे दिच देख सगदा चाननेच ने, अखांते है नुसकोल, उल्लू कोल है गियाने, सूरज दी रोशनीच नहीं देख सगदा, बड़े सोने ढगना बेइमानी कर सकदा है, कख किसे नुँ पता नहीं चलेगा, बड़ी स्यानप है, बड़ी सोज, बड़ी समझ है, लेकिन गुरुदा वाक जो खह रहे हैं, इदी कुछ भी समझ नहीं सो, कुछ भी समझ नहीं, धन गुरु नानिक देव जी महराजी कि मैंने, हक पराया नान का उस सुवर उस गाए, नहीं खांदा वबेगा हिंदू गउ, पर पराया हक खारे तो गउ भी खारे है, नहीं खांदा होएगा मुसल्मान सुवर पर प्राया हक खारे है तो सुवर ही खारे है हक पराया नान का उस सुवर उस गाय एक देश दूजे देश दा हक मार जान दे बड़े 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 देश चोटे देशां दा हक खोलें दे सारी दुनिया चैस दुना चलता है वड़ियां कौमा छोटी कौमा दा हक खोले हाँ वड़े मनुक छोटे मनुक खाँ सुरखांदे न यज항 खांदे न ऊड़को गूळए अगर इससाब नलो हो गेथ सुरखांदे ने गौखांदे न हक पराया नान का उस सुवर उस दाए गुरु पीर हामा तां भरे जा मुर्दार ना खाए गुरु पीर हामी परसगद अगर मुर्दार ना खावे तो मुर्दार की है हिंदू लई गव खाणा मुसल्मान लई सुवर खाणा पराया हक मुर्दार है यह मुर्दा है कि दो लुएक उखेना गैर्नल देखोंगे वडिल देश च honि अंग हो रहे हैं मुर्दा क्नह ओविल उखे क्मार जान्दियृ वड़े वड़े मनुख छोटे मनुखां दा हक मार जाँ देना जद किसे दा हक मार लेया तो मुरदार ही खादा है और की खादा है किसे नू हराम केंदेना यही मैं अर्श कर देंगा और महराज के ने बड़े ने इतनी वड़ी स्यानप है खांदेवी हराम ने अगले नो कख भी नहीं पता चलता खांदेवी मुर्दार ने अगले नो कुछ भी नहीं पता चलता इतनी दृष्टीते हैं अंदेरे चे वेख सकते ने रोशनी चे नहीं वेख सकते तो जो अंदेरे चे वेख सकता है रोशने चे नहीं वेख सकता गूगू है और कोई की है संपत दौल जूल संग जूलत माया मगन फिरत गोगना सत्गुर ने उस प्रशन करता नो चुप करा देता सी जिसने किया सी महराज शबद सारे नो रोशनी नहीं देंदा सूरज देंदा सूरज सारे नहीं बार चानना कर देंदा गुरू दा शबद सारे नो रहर देज प्रकाश नहीं कर दा फिर एक करोड़ा सूरजा वरगा किस तरह हो गया दो शबद बरदाश कर ले ना अहाद जोड की में, माफी मंगा, घुगु थोड़े ने बहुत ज़्यादा नहीं पंचीया जच पशोवा जच ओ थोड़े जयाने जिनु राद दी तारीखी देश्ते लिखाई देंदा दिन लिख चानन जभे दें नहीं दिखाई दें गंदे गीतां देच तेरा सांदाय शबद देच कोई ने दिखे नाद देच तेरा सांदाय रबी संगीत देच कोई ने इन्हों दा ताल मिल रात नाल बैठदाय दिन नाल ने तो चुंके रात नाल ताल बैठदाय तो इन्हों ने साधन भी उसतना दे बनाएने कलब ने, ठेटर ने, शराब खाने ने वेशी हाले ने, जीए खाने ने सब रात नो खुल दे इना दी दर्वाजे रात नो खुल दे ना दी राउन के रात दी गए दिन दी नहींगे लोस अंजलेस देचे एक सजण मैंनो कहें लगा उत्थे भी किदरे धन गुरु नानिक देव जी महराईदा हुकम नामाया सी ते उस दिन किदरे हुकम नामे भी कथा करने सी तवारदा देन सी राती होवन कालियां सुपे दासे वन देहो बगगा तपे घणा कालियां काले वन पहले पातसाजी दावाग है सूरज दिन चिटा चड़े है पर कालियां चीज़ां ते कालियां ने कोई चिटियां नहीं होई गा रात काली बोली है बड़ी बहन कर मसेया दे रात पर चिटियां चीज़ां थे चिटियां ने कोई कालियां नहीं होई गा मारेश के जने कुरोड़ां भी दुष्ट मिल जान संत अपनी सजन पाई नहीं छड़ता वामे कितनी मस्यादी रात हो जाए कितनी कालिक हो जाए तो भी चिटिया ही रहेगी राती होवन कालियां सुप्पे दासेवन मल्ला पहला है सुई मल्ला पहला है पहले पात साजी दावाग ये मुक्बीर अपने धंगराल एंट बियान कर देन संतन चाडे संतई जी कोटक मिले असंत मल्यागर महयंगं बेड़े और तोसी तलताना तजंत इनना इलाकें ते चंदन नहीं है चंदन भारत देच मैसूर स्टेट देच बहुत ज्यादा करनाटक देच थोड़ा जी है तमलनाट देच भी है पर ज्यादा करनाटक देच है थोड़ा थोड़ा आंधरा ची भी मिलदा है मदे भारत देच भी मिलदा है पर अच्छी नसल्दा जुड़ा चंदन है बावन चंदन ओ करनाटक देचे बड़ा कीमती अक्सर जद चंदन दे लकड़ी कटाई हों दिये तो फिर मोर छड़े जान देन क्यों चंदन नू सब लिप्टे हों देन कोबरे, फनी अरनाक चंदन बड़ा सीतल है, चंदन बहुत ठंड़ा है तो सब्दे सिर्दे जड़ी जहर हों दिये अगर वद जाए सीमा तो फिर खौल दिये अगर उसनो कोई जानदार चीज जानदार जीव ना मिले उसक्दा पत्थर नो भी डंग मालेगा जहर कड़ लेगा तो किसे रोज़दा खौल दा है और द्राफ्त नो भी डंग मार सकता है कुछ पे कहेंदेने ओही पत्थर संखिया बन जानदा है जेनो फनियर नाग डंग मार दा है भारत देखते इस तरह मन देने वैद लोग उन्हों संखिया कहेंदेने इस साप चंदन नो लिप्टे हैं देन चंदन ठंडा बरा है उन्हां दे सिर नो ठंड मिल दी है अक्सर उते मोर छड़ देन ते मोर सप्पा नो खा जानदा है मोर सप्पा ते हमला करता है ते साप डंग मार देख मोर नो सफल नहीं हो दा कि उस देय से पंख ने कोई जोप ते हाने नहीं पहुंच दी अक्सर सप नस देने बज देने मोर नो वेक्त करता है भगुद कवीर के ने सेखड़े सप लिप्टेने चंदन क्या चंदन जैरीला हो जानदा है ते चंदन कोई गरम हो जानदा है नहीं चंदन सुगंद ते ठंड सप्पानों भी देंदे संत ते ओ है जिदी मैं फिल दिछ बैठ की कुई चोर भी शान्त हो जाए इतनी मैं अर्ज करते हैं मैं पगर्या सिक सूफी फ़केर दी गाथा हसन दी रात दा वकत अद्धी रात दा इरान दी गल इरान ठंडा देश बरफां पेंदियन चोर के दे हसन दी कुटिया देच बड़ गए हसन लेटे है यासी उपर कंबल दया आ गई इस चोर नो मेरे कार्च कुछ नहीं मिलेगा खाली जाएगा अद्धी रात नो आया है ठंड दे विचा आया विचारा खाली जाएगा कदी किसे संत ने चोर नो नहीं मारे या चोरा नहीं चोर नो मारे है बगार मतला करना कदी कदी किसे संत ने दोष्ट नो नहीं मारे है दोष्टा नहीं दोष्ट नो मारे है कदी बगार मतला करना जैसे तो देख ले चोर दी एक खाहां रात नाल ताल मेल बिठा लेने क्योंकि जिन्री रात दिये सहजे से जो सुनों रात दिछ दिखाई दिन लग पेंदे अंदर दिखाई दिन लग पेंदे उन्हें देखे कुछ नहीं है जान लगया हसन ने आवाज मारी मित्रा और पे मेरे कुल कुछ ने मेरे कुल कंबल है तेरे कुल कंबल भी को नहीं बार ठंड बड़ी है यह लए जा और अपने कुल कुछ भी नहीं यह लए जा काली ना जा मेरी तोहिन ना कर मेरी कुठिया छोग मेरे घर अंड़ी नहीं कोई तों आया है और अद्धीर आतनों आया है खाली जा रहे हैं मेरे नो दुख है मेरे ते तरस खा मेरे हिर्दे नो तड़ पाना अलेजा कमल चोर दी सारी चोरी निकल गई पता है उस चोर ने ती आख्या जिनकी पहली दफ़ा किसे अमीर दा घर लगे है आया तो मैं लुटन सी मैं खुद लुटे जा गया वो चोर फकीर हो गया हसंदी संगतना अलांके उसनों चोर ते भी तरस आ रहे हैं से धन गुर नाने के देख जी मारा राजी के लिए कितनी काली राध हो गया चिटिया चीज़ा थे चिटिया रहे हो गया कोई काली थोड़ी हो जान दी गया और कितने चिटा दिन तपया होए चारों पासे उसने रुष्णी चिटियाई फैलाई होए पर काली चीज़ा थे काली रहे दी गया पंगती में थोनों फिर सुनावा राती हो वन कालिया सुपे दासे वन देहो बगगा तपे घणा कालिया काले वन कितना भी सूरज चानना करे कालिया चीजां कालिया इरें दिगाना कितनी रात कालक वन ले चीजां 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 ही रहें दिगा जो खेंदे ने माहौल ठीक नहीं की करिए माहौल ज़रा ठीक हो जाए फिर असी ठीक हो जावांगे सब भाने बाजियान है और देरी राग देच भी चिटियां चीजां चिटियां रेंदिया का कितने ही महौल खराब होए महौल ती प्रेलाददा भी ठीक नहीं सी प्यो वेरी है ती जेल देच पाया हुए ती चार चार दिन दा बुखा वो जेल देच भी समादी ला लेंदा, ऐसी घर देच भी नहीं ला सकते वो चार दिन दा बुखा है, सुर्थ शबद ना जोड लेंदा, इत्वे भर पेट भी मनुख नहीं जोड़ दे उत्वे प्यो जान दा वेरी है, फिर भी वो प्रभू ना जोड़े है इत्वे मां बागदा लाड मवजूद है, सब कुछ मवजूद है, पिर भी प्रभू ना जोड़ना नहीं है महोल के प्रेलाददा भी ठीक नहीं है महोल, रामदा भी ठीक नहीं है, बनवास है रात रुखां तले कटना हूंदा है दिनों के दरे भोजन नसीब होएगा के नहीं की कांद मुझा के घुजारा करना होएगा जिंदगी ते कुछ भी नहीं है महोल ठीक नहीं है लेकिन उजित्धे भी ने जंगल दीच भी मंगल है महोल कृशन दा भी ठीक नहीं है राज घराने दा लड़का है पाल दे गुजर पैने गौले पैपाल देना शाही खानदान दा लड़का गौले पैपाल देना इस सब भाने बाजियाने जरा महौल ठीक हो जाए अमरत भी चकल लवांगे जरा महौल ठीक हो जाए एकलगी दर पातषा सी तेरी रहत-बैत भी रख ले आँगे जरा महौल ठीक हो जाए असी अमरत वेले भी उठाँगे जरा महौल ठीक हो जाए असी नाम भी जापांगे सब बहाने बाजियाने महौल कभी ठीक नहीं होंदा कुछ न कुछ ते गड़ बर रहें दी है सारी जिन्दगी रहें दी कुछ न कुछ ते होंदा सागर लहरां तो बिना नहीं होंदा जिन्दगी समस्यावां तो बिना नहीं होंदी कुछ न कुछ ते समस्या रहें महौल गुरुनामिक दा भी ठीक नहीं पिता मखट्टू केंदा है मंता दी मारी होई मां केंदी एक कोई पुत्तर है मेरा सुधा ही है सुधा ही है बेधी केंदे ने पोतना बेताला है बेधी होंदेयों या जनेव नहीं पेंदा बेधी होंदेयों या बेदां ते शर्दा नहीं रखता बेदी हो देना या बेद नहीं पड़ता बेदी या दे घर जनम ब्रामन ही कहने ने कुराई है बूतना बेताल है बगदाफ देच ते मुसल्माना ने पथर भी मार देते महौल ते ठीक नहीं है बाबर ने जेल देच भी पा देता है महौल ते गुरु अरजन देव जी लावी ठीक नहीं है वड़ा भिराव प्रिखी चंद वेरी है जान दा वेरी है मसंद उसने सारे बागी कर ले ते धन गुरु अरजन देव जी महराईदा घर घाट लुट लेया आन लुट लेया दान लुट लेया सारा साजो समान लुट लेया चारों पासे पैरा बिठा देता अमरत सर दिच कोई संगता गुरु अरजन देव जी तक पहुंचन भी ना होंदेने इस तरह दे लोग गुरु तक कोई ना पहुंचे और इस तरह देवी लोग होंदेने गुरु सडे तक ना पहुंचे धन गुरु तएक बादर साजismo जी महराज दरवार साव जड़ गयना मसंदा ने दरवाज़े बंद कर देते गुरु दा घर गुरु ले बंद गुरु तएक बादर साव नों अंदर नहीं आन देता मसंदा ने पता है सद्गुर बार बैठे और थड़ा सद्गुर द्वारा आज भी मौजूद है बार बैठे के दर्वाजा बन कर दें तो दुसी नहीं जा सकते ज़द सच आ जाये ना तो फिर जूठेया नों कौन पुछेगा तो जूठे नों वे डर होंदा है सच आवेईना आवेईना खरीब नी खरीब ने इस तरह दे लोग जिए जी कह लो चर्च देचोँ मस्जिद देचोँ मंदरा च्कुदानों कड शड़ दे रजेने खुदा तो बिना चर्च दी पूजा कर देने भगवान तो बिना मंदरा देच पूजा चल दी गए बहुर मतल़ करना ऐसा हुंदा है क्योंकि भगवान हो वे ते फिर शैतान नो कौन पुछेगा सच हो वे ते फिर जूट नो कौन पुछेगा इतनी रोशनी हो जाए ते पिर ये अंदेरे कि थे जान गए ताला एक तू मेरे जान दा वैरी बनाया है मैनू टिकन ही नहीं देंदा है सूरज मेरे पिछे लाठ लेकर पे आया इक तू मेरे ले नहीं बनाया है मैनू टिकन ही नहीं देंदा किदर है मेरा पक्का दुश्मन तुशी इसनो रोको मेरे नाल दुश्मनी ना करे मैंनो टिकन देवे कहानी कार शेक साधी लिख़दा है खुदा ने सूरज नो तल्ब की था आखे आज अधेरा मेरे को फर्याग लेके आया सी बड़ा रोया बड़ा रोया तेरी शिकायत कर दा सी तो उसनल क्यों वेर कमाना है तो क्यों उसनल दुश्मनी करना है सूरज ने हाथ जोड़के आके खुदावन ताल्या मैं ते कदी वेख़या इन्हीं अधेरे नो ते जिन्नों मैं वेख़या ने यदिनल कदी दुश्मनी मेरे मैं ते जानदा ही नहीं उसनो मैंनू पता ही कोई ने मैंनू ते नाम धाम दा ही पता कोई ने ए खुदा मैं कहुं से नल्दुशमने कमा मांगा सच दे होंदे हाँ जूट रहे ने सकता इस वह से जूट दी पूरी कोशिश होंदी ये दर्वाजे बंद करो सच नहीं आना चाहिदा मंदर दे दर्वार बंद करो भगवान नहीं आना चाहिदा गुरु ते एक बादर सेवली दर्वाजे बंद कर दते है इतिहास है सद्गुर्व वापस जान लगे इतिह अमरत सर्दियां मातामा ने रोक लिया इतिह जान लग दे से उनना ने नहीं जान दे था तो पता कभी संतोग सिंग्जी ने कहीं लिखिया है सारे अमरत सर्दियां लगी नहीं ने मैं अर्ज करें पाई संतोग सिंग्जी दे बोल ए मसंद जो अमरत सर्दिये त्रिशन अगन के अंतर सर्दिये इह जो मसंद ने यह जो पुजारी तब का है यह जो धार मेक तब का है इती प्रिश्णा दे सड़े वे ने इती अंदेरे दे जीन वाले माईया रब रजाईया एक कवी संतोग सींजी ने लिखे है सदगुर दे मुखार बिन तो इबोल निकले मातामा ने रोक ले धन गुरू तेक बादर सहब जी महाराज न ने ते मसंदा ने थे बार कड़ देता सी चारों पासे मसंदा ने ज़ पैरा लाज देता है संगत गुरू तक ना पहुंचे अन धन शस्तर सब कुछ लुट ले है प्रिथी चन ने महोलते ठीक नहीं है जहांगीर भी वह रही है प्रिथी चन जो कुछ कर रहे है सी जहांगीर दी ताकत भी नाल सी क्योंकि जहांगीर नहीं चांदा सी गुरू भर दी शक्ती वज़ जाए ताकत वज़ जाए और जो मैं तबलीग दा कम करना चांदा हो देज कोई रुकावट खड़ी होगे वह नहीं चांदा सी उन्हों बहुत वड़ा दुख हो आया सी जग उन्हों पता चलिया महाम सूफी संत साई मिया मेर उन्हें अपना मस्तक गुरु अरजन देवजी दे कदमाते रखे यह जहां गीर दी सोचनी पह गई तो इस तरह दे पुर्ष दे हों दिया मैं इसलाम किस तरह पहलावाँगा मिया मेर जैसे जोक गए हुथ है यह मैं हटाना प्रिथी चन्नों हथच भीता प्रिथी चन्द पहले गहरी सी उन्हों शाही घराने दी ताकत में लगए आद काल तो गुरु घर नो इस डंगलाल कमजोर की ता जंद रहे राहराय नो औरंगजेव ने खड़ा करके धन गुरु हर कृष्ण जी महराई दी गुर्याई नो कमजोर करन दी कोशिश की ती गई बहुर मुताला करना सब औरंगजेव दी शेय है वक्त दिया हकूंतों नहीं चांदियों दिया कुछ साड़ी बराबरी ते आजाए मकाबले ते आजाए क्रिंदे ने संगता ले चाओं जो दस भी बंदे अंदर रहे गए सन अज दिन भर लंगर नहीं बनेया पैरा रहया कोई रसत पानी आई नहीं जीड़ी हैगी से और सब लुटके ले गया प्रती चंद आनल लुटके ले गया दानल लुटके ले गया धन्गुरु अर्जन देव जी महराहिदी सुपतनी साड़ी जगत माता गंगा जी ने घर ट टोलना शुरू कीता मतां कुछ लबे दो पर शादे पे बनन धन्गुरु अर्जन ले देव जी ले अज दिन भर दा कुछ भी अनपानी ने कुछ भी अनपानी ने ये महराहिदी सिर्फ बोली ने आगया में भूक सोई कर सूखा रखने जाने यो जो जो हुकम भयो साहिव का सो माते ले वाने यो खेर मुक्तसर मेर्ज करां एक मिट्टी दे भांड़े दिछ थोड़ा जियां कि दरे बेस्वन बेया से इदे दो परशादे बने मिट्टी दे तवे दे और मिट्टी दे ठीक रे देची एदो परशादे सद्गुरा दे अग्गो रखे पांड़े भी कोई नी समाँ लेकिन एदो परशादे अग्गो रख दे आँसार चेख निकल गई जगत माता गंगा दे अपने हंजवानों नहीं रोख सकी जज़वात दे चाह गई दे धन गुरु अरजन देव जी महराईदा अमरत मही बोल अमर कलाम जो आब दे कंठ तो प्रगट होया है रूखो भोजन एकानरे राग दे अंदर है कदी कदी बाही कल्याम सिंग पड़ताल गांदे ने इस शबद दी रूखो भोजन भूम सैन सकी प्रेशंग सूख बेहात ऐ सकी तु रोला प्रिफी चंद आनल उटके ले गया है तानल उटके ले गया है बस्तर लुटके ले गया है शस्तर लुटके ले गया है पर इना सारियां चीजानों देन वाला जड़ाव महान दाता है उते मेरे हिर्दिच बैठा है उन्हों ते लुटके नहीं ले गया फिर रोना केड़ी गन्दा रुखो भोजन भूम सैन सखी प्रेसंग सूख बेहाद संत न चाड़े संत ही जे कोटक मिलें असन माहौल बारदा कितना भी खराब क्यों ना हुए संत अपना मन खराब नहीं करदा कितनी मैर्स करते हैं चोटियों चोटियों गलना दे पाने बाज़े जरा माहौल ठीक नहीं ठीक हो जाए अमरत शकला मांगे तो माहौल ठीक करने हैं अपनी जिन्दगी लगा बैठेंगा कदी नहीं चाके सकेंगा माहौल किस दा ठीक होया है किस दा भी नहीं होया बड़े बड़े अवतारी पुरसान दा माहौल ठीक नहीं होया कि तेरा कि तो हो जाएगा सारी जिन्दगी जंगो जगल देच लंग गई मुहम्मद सावदी सारी जिन्दगी धनगर गोबिन सिंग जी महराइदी संगर्ष देच लंग गई अलायार खांजोगी लिख देने आधार में कभी तुझ को संभलने ना दिया था आराम से पहलो को बदलने ना दिया था एकल गी दर पाशा तुझ ते एक रात भी आरामी नीद ने शाव सके कांटाव दिले पुर्ष खूंसे निकलने ना दिया था तुझ ते हर वकत संगर्ष देच रहे बाज़ दौर देच रहे कदी इदर कदी उदर अदावतां बाई धार दे राजियां दी अदावत वकदी हकूमत औरंगजेब दी अदावत सोडियां दी अदावत मसंदां दी अदावत तीरमल दी अदावत चारों पासे अदावत दावत धन्गुरु गोगन सिंग जी महराज ने देखिया सिखीदा दाइरा बहुत वद गया बिहार आसाम महरास्टर गुजराथ सबल पेट देचा गया तो गुर्बाने देश रूप धन्गुरु गुनसाब देश रूप बहुते चाही देने भीर मलकुल मंग की थी ताके इस दे उतारे करवाई गया है फिए ओ बीर जो धन्गुरु अरजन देव जी महराज ने लिखवाई ते भाई गुर्बास जी ने लिखी पता है जो इरमल ने की आखिया जी वाकई गुर्णानिक दी गदी दे वारस हो तुसी ता खुद उचारन कर लो मैं नहीं देने है फिए ज जी तुसी सूर बेरो तो यूद करके वेखलो जंग करके वेखलो तो जी गुर्णानिक दी गदी दे वारस हो तो खुद उचारन कर लो मैं नहीं देने दोहां दे जिड़ा रस्ता चूनाने चून लो मैं तुसे कीमत तो भी नहीं देने यूद करना है तो यूद करके दिरमल को भी फाउज सी और लड़ाक बिरती उस दी है इसी सत्गुर ने मुनासब नहीं समझे धीर मलना युद करना वरना बड़े-बड़े युद होए ने पर धीर मलना युद करना धन गुर गोविन सिंग जी महाराज ने मुनासब नहीं समझे दम दमा साव दिछ बैठे ने मौजदेच कावज मंगाए कलम अपने हथों देती मनी सिंग नो अख्यस अध्गुर दे शरूब धन गुरुवन साब जी महाराज दे शरूब तियार करने ने सिथी दा दाइरा वज गया बानी दा पाठ थाँ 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 ते ओगया गुरवानी दे शरूब दे पहली बीर जो करतार पुरदी अजिकल जो राम सर दिछ लिखी गई कि करतार पुरदी च मौजूद है ते इर्मलीया दे कोल। इदी लिखारी पाई गुर रास जी सं उचारन करता गुरु अर्जन देव जीष ए जरी बीर प्रकाश माने सारी दुनिया इदे उचारन करता धन गुर गोबिन सिंग जी महराज ने लिखा री पाई मनी सिंग ने लिखन वाले पाई मनी सिंग ने करफार पूर भी वीड ते इस वीड देश बस थोड़ा जे अंतरह उस देश गुरतेक बादर सेव दी बानी ने एदिज सद्गुना ने गुर्टेग बादर सहीव दी बानी चड़ाई गए और आप सुनके हैरान हो गोगे कदी मौका में लेकी दर्शन मी कर सकते और करतार पूर जाके जित्थे जित्थे तुसी गुर्टेग बादर सहीव जी दी बानी वेक देओ ना होना इत्थे त्थे उत्थे पन्ने खाली ने उस बीड़ देच करतार पूर दी बीड़ देच वो पत्रे खाली बेहने है वो जगा खाली देगा दो दो पन्ने एक एक पन्ना खाली पीए क्यों कि इतनी इतनी बानी है गुर्टेग बादर सहीव दी पन्ने खाली पेहने हुँ ते बहुत कफ़नाई ना दर्शन करा देने किश्रूमनी कमेटी ने मंग कर लई इस भी तोशेख राने चे रखी है सारे ने खुलने दर्शनों ने दिती उन्हाने उदों कल भी धर नो ने दिती ते हुँ ने पन्थ नो की देन गया अवि मैंर्स कर दे हैं ओभोगुर्गोविन सिंग जी महराज मने रह गए नहीं दिती तहुंट पंथ मंधा रह गया नहीं दिती खेर मुomination toge सर जो है मैं अर्स करा मनी सिंग ने थे शक की ता महराज बोलते थो डेवी ने बचन अमरतमाीते थो डेवी ने बीरत उसी संपूरन करा ले अपनी बानी नहीं मनी सिंह असी जो लिखाया है वो दिछ इतिहास है चवी अवतारां दा इतिहास है सद गुर्दा अपना इतिहास है अब मैं अपनी कथा बखानो हूँ तब सादत जैं बेदमवयानो मनी सिंह असी अपनी कथा प्रमातमा दी कथा दिच नहीं लिखनी गुरुगरंद साव दिच प्रमातमा दी कथा इस परपंच में साचे नाम की वड़ाई मत को धरोग माना किसे गुरुदा इतिहास नहीं है किसे पाथशाई दा इतिहास नहीं गुर्णानिक किते प्रगट होए कदों प्रगट होए उन्हादे माँ बाप कौन सन पतनी दा की नासी बच्चे कितने सन गुरु गुरु गुरुन साव दिच नहीं है कदों जोती जोत समाए नहीं है इतिहास नहीं है निरॉल ब्रम गयान ने रोल प्रमातमाद आ गया नौँ खैरे में विच्कार गाल आ गई धन गुरु अर्जन देव जी महाराज के ने सूरज सारेया नो चानण नहीं देंदा उल्लू नो चानणा नहीं मिलदा गोगो नो चानणा नहीं मिलदा पंशियां देच को एक कार गोगो थोड़े ने जो गोगो ने मनुखी दुनियाच बहुत ज़्यादा ने बहुत ज़्यादा ने गुर्शबद देच चानणे देच कोई दिखाई देवे गुर्बानेगी रोशनीच कोई दिखाई देवे कितनी सूजबूजी कोई नी मन रे संसार अंद गएरा एक पे मनुख दिवनियच अंदेरा है अचेत है दूसरा अंद है अपना अचेत पना देख सके इतना बोद भी कोई नी असंख मूरक अंद गोर कोशिश्ट मेरी सी इस पौड़ी दे पूरे अर्थ मैं थड़े समने करदा कल करांगे तो थानों लेट भी ना करिये असंख मूरक अंद गोर अंदेरे दा जीवन उचाने दा जीवन सी असंख जब असंख बाव और इस चकर च ना पेना गोगूई अंदेरे चांदेने बहुते मनुक अंदेरे चने जाद में लोस अंजलेस देच उ सिंक्रेन लगा गैने जी था उनो रात दी जिन्दगे दिखाईए में खा तू देखदाऊ ना है कहने हाँ तो में खा मैं अज का था जी ते सुनाईए रात दी जिन्दगी ते उल्लू आँ दियों दियो उल्लू में नो बनाना ही दिला जाओ खंदे गैनी जी तुसी तिये प्रोक्स रूब देच में नो उल्लू आखे प्रोक्स केने ने जी में बैगराउंड देच पिछे खड़े होगे संस्क्रेट देच शबदा प्रोक्स पिछे छपके तुसी तो मैंनो उल्लू कह देता मैं कहा तुसी मैंनो उल्लू बनांदे से मैं की करा फ़र तुसी इस तरह कह रहे से लोस विगास एरपोर्ट देते प्लेन बदलना से मैंनो याद है इत्व ही गया से मैं लोसंजले से इत्व हुआ एरपोर्टे भी जुवा चल रहे हद दोगे सारा शेर ते जुवारियां दा है पिछ ले एरपोर्ट तो बार निकल के खेड ले ओ उत्थे भी खेड देना उत्थे बैठें बैठें भी जुवा चल रहे राप दी जिन्दगी जुवे खानेयां दे दर्वाजे रात नो खुल देन वैशालेयां दे दर्वाजे रात नो खुल देन शराब खानेयां दे दर्वाजे रात नो खुल देन तेटनां दे कलबां दे दर्वाजे रात नो खुल देन जिनां दी जिन्दगी रात बर गी ए उना दा उत्वे ताल मेल बैटता है उत्वे ताल मेल बैटता है उत्वे दिखाई देंदा है गुर्दवार ही ती शाय देना दी अखां बंदो जान गया कुछ नहीं दिखाई देंगा कुछ नहीं दिखाई देंगा कुछ भी नहीं दिखाई देंगा उना बारे मेरे पात्षा एक पौड़ी उचारन कर देने एक चानन पक एक आने रापक एक दिन दी जिंदगी एक राप दी जिंदगी एक रापस्ट आ बारे मेरे सी जिस पूंडी